कॉट ए प्लस कॉस ए इस इकल टू को सीकेंट ए माइनस वन ओवर को सीकेंट ए प्लस वान ठीक है बच्चों इस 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 इसमें भी हम थ्री स्टेप्स लगा के कर सकते हैं इसको बच्चों सबसे पहले क्या लिया है लेफ्ट एंड साइड कॉट ए माइनस कॉग आपऌन कॉट ए प्लस कॉस है सबस्ट एंड सबस्टिब्स ओ स्टेपकें था नुए प्लस कॉसे इस मिली कॉट वहुं मिली कॉट कॉट को हम चैंज कर लेते हैं जी कॉस ए उपान साइने माइनस कॉस ए is it clear is it clear second step में क्या operation लगाएंगे अब आप what will be your operation in second step second step में क्या था algebraic identity, taking common LCM, factorization all these things, तो यहाँ पे कौन सी चीज़ applicable है बेचे यहाँ पे देखिए आप LCM भी ले सकते हैं right और common भी ले सकते हैं दोनों terms में कॉसे common है right or not ठीक है तो हम common ले लेते हैं हम LCM क्यों नहीं ले रहे अगर हम LCM लेंगे तो question lengthy हो जाएगा इसको बिलकुल easy है आप कॉसे common ले लो numerator से भी और denominator से भी जब आप numerator से लेंगे तो यहाँ पे आपके पास क्या बच गया 1 minus 1 upon sin A minus 1 और denominator में क्या बच गया कॉसे into 1 plus sin A plus 1 तो यह कॉसे और कॉसे cancel हो जाएगा right so now आपको प्रूव क्या करना है कॉसेकेंट A minus 1 upon कॉसेकेंट A plus 1 1 upon sin A किसके एकवल होता है जी कॉसेकेंट A तो हमारा answer आ गया जी इसमें हमें third step की भी जुरूरत नहीं पड़ी second step में हमारा answer आ गया right बच्चो so आपने यहाँ पे सिरफ 2 step लगाए है convert कर लिया sign and cost में और दूसरे step में algebraic operations लगा दिये and you have got the answer जब भी आप proving वाले question करें तो हमेशा ध्यान दे कि आपको prove क्या करना है क्योंकि same question हो सकता है कि proving different है तो आपको different way से proceed करना पड़ेगा right any query any question on this next question पे चलते है nothing next question is example 12 one of the most important questions साइन थीटा माइनस कॉस थीटा प्लस वन यह कोशन थोड़ा यूनीक कोशन है इसके अंदर यह रूज अप्लिकेबल नहीं होते बचे इसको बिलकुल डिफरेंट वे से करना होता है यहां पर बलकि उसका रियसी प्रोपकल चलता है यहां पर क्या है और हमें प्रूव करना है सीकेंड और टैन की फॉर्म में हम जनली क करते थे कि अगर हमारे पास कुछ साइन कोश में अपार्ट सां कॉस है तो उसको साइन कोस में कंवर्ट करते थे बट यहां पर औरणी साइन हॉस्त की फॉर्म में जिवन है विक रफके क्षे यहां पर जातृट से डिवइड करते हैं तो हमारे पास सीकेंडर टैन की फ़र्म में आ जाएगा सारा कुछ तो डिवाइडिंग नूमरेटर एंड डिनॉमिनेटर बाइं को सीटा राइट जी इस क्लियर तो आपने लेफ्ट साइड लेली लेफ्ट एंड साइड में साइन थीटा माइनस कॉस थीटा प्लस वन इसको कॉस थीटा से डिवाइड कर दिया तो जब डिवाइड करेंगे तो साइन थीटा पॉन कॉस थीटा क्या होता है बच्छो स्टेकंट थीटा, similarly in denominator, 10 थीटा प्लस 1 माइनस, is this clear बचो? Yes, sir. Now, हम थोड़ी सी समें अड़ेस्टमेंट करते हैं, हम क्या लिखते हैं, इसको स्टेकंट थीटा प्लस 10 थीटा लिखते हैं, 1 को हम बाद में लिख लेते हैं, what we'll write, स्टेकंट थीटा प्लस 10 थीटा माइनस 1, can we write like this? Will it make any difference? Will it make any difference or not, बचो? मैंने एक टम को आगे लिख दिया, दूसरी को पीछे लिख दिया, कोई फरक नहीं पड़ा? Yes or no? Yes, sir. अब यहां पे क्या करना है, यह वला step बड़े दिहान से देखना है, यह वला जो 1 है आपके पास, इस 1 की आपने अडेंटिटी लगानी है, कौन सी लगानी है? सीकेंट स्क्वेर थीटा, Sir, प्लीज, विपीर. बताता हूं, बचे, हमने क्या किया, हमारे पास क्या था, बेटा? 10 थीटा माइनस 1 प्लस सीकेंट थीटा, तो मैंने माइनस 1 और प्लस सीकेंट थीटा, दोनों को इंटरचेंज कर लिया, तो पहले सीकेंट थीटा लिख दिया, बाद में 1 लिख दिया, अब यह जो 1 मैंने सर्कल किया है, इसके प्लेस पे मुझे अडेंटिटी लगानी है, कौन सी? तीकेंट स्क्वेर थीटा माइनस 10 स्क्वेर थीटा एक्वल टू 1, आपको यह जो अडेंटिटी लगानी है, यह निउमरेटर में लगानी है, सिरफ डिनॉमिनेटर में नहीं लगानी है, यू आप टो भी वेरी केरफुल, बच्चे क्या करते हैं जनरली, उनको बोला गए अडेंटिटी लगाने को, वो निउमरेटर में भी लगा देते हैं, वो डिनॉमिनेटर में भी लगा देते हैं, यू नीड नॉट तो अप्लाइट अप्लाइटी इन डिनॉमिनेटर, इसको जब भी अगाएं अगर बाहर माइनस आइन है तो आलवेज कीप इन ब्रेकेट इस इस टेप क्लियर बच्छो इस टेप क्लियर इस टेप क्लियर और नॉट प्लियर सब नाव निक्स टेप क्या लगाना है अपको यह a2-b2 के अडेंटिटी लगानी है बच्छो यहां पर secant square theta minus tan square theta में you have to apply a square minus d square so what it becomes tan theta plus secant theta minus bracket में कर लीजिये जे is this visible yes sir यह बन जाएगा secant theta minus tan theta into secant theta plus tan theta denominator will remain as it is is it clear is this clear students yes sir now देखिए एक term हमारे पास यह वाली है जिसको मैंने underline किया और दूसरी term है यह total इन दोनों में secant theta plus tan theta common आ रहा है अगर मैं इसको bracket में रख दूसरी term को can I keep it in bracket तो देखिए secant theta plus tan theta common आ रहा है दोनों terms में से yes sir section B what is the problem बच्चे why you are coming close to mic every time कोई डाव प्रॉलम आ रही है बच्चे तो बताईये मुझे sir sir please tell me what is the problem actually the screen is not properly visible okay those shortcuts of classes are shown above whatever you have written there on the board shortcut for the classes yeah just a moment please repeat your problem actually the thing is different class different classes options are shown there on the screen means different classes are shown in the form of shortcuts okay you are not able to see the full screen yes yes okay sir you please re-join okay sir please repeat this question from starting yeah i'll start just let the section B join again then i'll restart it right yes issue resolved sir oh right sir right right sir yes but the question is we have to prove sin theta minus cos theta plus one upon sin theta plus cos theta minus one is equal to one upon sec and theta minus ten theta is this clear is this clear is this clear is this clear similarly sin theta upon tan theta sin theta upon cos theta is tan theta cos theta upon cos theta is one and one upon cos theta is secant theta is the step clear is this clear ? is this clear ? yes so do you say found this clear ? now ther minus tan squared theta is equal to 1. इस वले 1 के place पे हमने identity लगानी है. Denominator में नहीं लगानी है. I am telling you time and again. Please be careful. Don't apply this identity in denominator. Only apply in numerator. Is this clear? Is this clear, बच्चो? Yes, sir. आपने जब identity लगा दी, तो यहाँ पे secant square theta minus tan square theta आ गया. Now, इसके बाद, इस पार्ट में a square minus b square की identity लगा दी आपनी. So, this becomes secant theta minus tan theta upon secant theta plus tan theta. यहाँ तक clear है, कोई doubt है, तो बताईए जी. Is this clear? Yes or no? Yes. अब यह देखिए, यह वली term जो है, आपके पास tan theta plus secant theta और tan theta plus secant theta. यह दोनों term same है. तो यह common आ जाएगी, बच्चे, दोनों terms. Means this bracket part will be common. अब आपके पास first term में क्या left over है? What you are left with? बच्चे, आपके पास लिखावाया है. A minus A, B. अगर आपने A common ले लिया, तो what you are left with? 1 minus B. तो आपके पास यह A है, और यह B है. So what you are left with? A minus B. What is B? secant theta minus 10 theta. Please keep it in bracket. because outside sign is negative. और denominator same रहेगा, बच्चों. यह step clear हुआ बच्चों यह नहीं हुआ जी? Yes or no? Yes. अब यहां पर अगर हम bracket open करते हैं, तो what it becomes? 1 minus secant theta plus 10 theta. Yes or no? Is this clear? 1 minus secant theta plus 10 theta. जब मैं इस bracket open करता हूँ, मैंने bracket open कर दिया. Sign will change. Right? अब यह वली bracket और यह bracket, दोनों same terms आ रहे हैं, बच्चे? 1 positive है, 1 positive है. secant theta negative, secant theta negative. Plus 10 theta. So these two brackets are same. Denominator and this bracket. Are they same or not? Yes. Can we cut them? Can we cut them or not? Yes or no? Yes. So now what we are left with? Secant theta plus 10 theta. Right जी? इतना note करिए, बच्चे, फिर मैं आगे वजर आता हूँ. Please note down this much. कोई step नहीं clear हो, बच्चों कोई चीद नहीं समझाए, please tell me. आपकी पूरी ट्रिक्नोमेट्री का सबसे important question है. हो गया बच्चों, note down? बच्चों, note हो गया? बटा, yes, no कुछ तो बोलो. Yes. Last step करते हैं इसका. अब हमें proving क्या करनी है, बच्चों? 1 upon secant theta minus 10 theta. Right? So, उसके लिए क्या किया जाए? We are left with secant theta plus 10 theta. और हमें चाहिए क्या है 1 upon secant theta minus 10 theta अगर हम यहाँ पर इसको rationalize कर दे secant theta minus 10 theta से multiply और divide right बचो so numerator में आपकी identity लग जाएगी a square minus b square यहाँ पर हमने break किया था यहाँ पर already broken form में हम इसको a square minus b square लगा देते है is it clear is this step clear बच्चो this is same identity so numerator will be 1 it is equal to यही प्रूव करना था हमे yes or no please no down excuse me sir yes यहाँ पर हमने firstly equation को cos के साथ divide किया बट अगर हम पहले से sin minus cos theta plus 1 में 1 की value sin square plus cos square put करते हैं इक है कर दिया तो अब हमारा answer भी आई सकता था कैसे बेटा उसके बाद हाँ जी आपके पास 1 की value हो गई sin square theta plus cos square theta yes उसको क्या करोगे आपको यह डंटी बनती है बेटा sin square theta plus cos square theta मारा a square plus b square आप कुछ लगा सकते हो क्या हाँ जी बेटा tell me yes or no no नहीं possible है बेटा क्या कि अगर हमारे पास a square minus b square वाली डंटी बनती then only we can apply the formula a square plus b square के लिए तो हम कुछ नहीं apply कर सकते right any other doubt very good question और कोई doubt please ask as many questions you want to ask please ask questions जी एक बार दुबारा बता दू मेटा ये right जी देखिए क्या कि हमने सबसे पहले left hand side की सारी terms को numerator और denominator को cos theta से multiply कर दिया और उसके बाद हमारे पास cos theta upon cos theta जो किया यहां पर one आ गया तो one के place पे हमने numerator में only numerator में identity लगा दी identity लगाने के गाद हमने a square minus b square की identity लगाई यहां पर और यह tan theta plus secant theta हमारे पास common आ गया जो whatever was left over in denominator and numerator दोनों आपस में cancel हो गए यह और हमारे पास क्या बचा बच्चे सीकेंट theta plus tan theta इसको आपने आगे rationalize करें किया तो numerator में आपके पास one बन गया और denominator में जो प्रूव करना था सेम चीज आगी है yes or no चली आगे चले जी अजी students इसके बाद आते हैं NCRT exercise पे हम NCRT exercise में first question is express the trigonometric ratio means represent sin A in term of cos A sin A secant A and tan A in term of cot A right जी इन तीनों को हमने cot A की terms में करना है in terms of cot A right so tan A तो very easily we can do but we can write tan A is equal to one by cot अब आजेगे sin A and secant A sign को कैसे करेंगे do we have some relation in sign and cot do we have some relation in sign and cot yes or no बच्चों what is the relation please tell me sign or cot में हमारे पास क्या relation है मुझे तो कोई पता नहीं कोई relation please बताईए आप अगर है तो what is the reciprocal of tan sign or cos में पूछ रहा हूं बटा मैं cot और tan में नहीं पूछ रहा हूं देखे there is no relation between sign and cot but sign का reciprocal क्या हता है जी what is the reciprocal of sign cosecant cosecant or cot में relation है बच्चों हमारे पास yes or no we have this relation can we write this as one my upon sign square a yes or no can we interchange these terms can we write it like this right or not and what will be sign a equal to is it clear so this is a relation between sign and cot so we have represented sign a in the form of cot a is this clear now comes secant a and cot a again the same way secant and cot has no direct relation but reciprocal of secant that is tan and secant has yes relation what is the relation right is this clear is it clear or not ले भोलते लीए आप लोग बच्चे या तो समज आ रहा है या नहीं आ रहा है दोनों ही चीजे बताहिए न अगर आ आ रहा है तब भी बताहिए आ रहे आ अग। बटा आजी आ आ आ या ग अग आ दाए या अग या आप इसको आप solve कर लीजिए जी so what this become right so secant ही किसके equal हो जाएगा square root of this is it clear denominator में क्या वज जाएगा आपके पास square root हट जाएगा so this will be the relation please note कर लो बच्चो इसको कोई डाउट है बच्चो इसमें तो बताईए हाँ जी चले आगे आप्चो इसको इस अभाटी एगा एगे जी अफीच ही टाई ऑड़ सको इसमे एप्चो इसमेर एकि था मिस चाहे साइन है चाहे कॉस है आपने सब को सीकेंट ए की फॉर्म में लिखना है तो फर्स्ट कोशन एंड सेकेंड कोशन आर सिमिलर यू कन ट्राइ हम आ जाते हैं थर्ड कोश्चन पे एंड सीची पे नौ सी दा फॉस्ट कोशन आप तुछा था पॉस्ट प्राइब एंड स्क्वरे माइन स्क्वरे माइन थैन स्क्वरे एंड स्क्वरे एंड तो दू थिस टेकि नाइन कमन so this is the same identity जो अभी हमने अप्लाई किये example 12 में so answer will be nine right ji is this clear is it clear bachum yes and the next question are the second part one plus 10 a one plus 10 theta plus secant theta into one plus cot theta minus cosecant theta is equal to we have to find its value right how to do this again the same way ji first of all convert into sign and cost form अब जो answer given है जो इसकी choices है अच्छा that is a number तो बेटर है कि इन सब को sign और cost की form में convert करके LCM ले लेते हैं ji so what this becomes is it clear bachum is this step clear what will be the next step step 2 क्या होता है what is the step 2 taking LCM taking LCM तो यहां पर दोनों bracket का आप separately LCM ले ले लेंगे so first bracket it will be cos theta here cos theta plus sin theta plus 1 right here sin theta plus cos theta minus 1 right जी अब जब आपने LCM लिया तो numerator में कुछ similarity नजर आ रही है बच्छो कुछ similarity numerators में दोनों में sin theta plus cos theta plus 1 sin theta plus cos theta minus 1 so what we can do here can we apply identity can we apply identity a plus b a minus b right or not can we or not बच्छो अगर मैं इसको a ले रहा हूं और यह one b है तो यहां पर a minus b बन रहा है नहीं बन रहा है जी तो हम लगा सकते हैं identity बच्छो a square minus b square means sin theta plus cos theta whole square minus 1 denominators will separately multiply yes or no अब क्या करें इसको expand कर दें यह sin square theta plus cos square theta plus 2 sin theta cos theta minus 1 upon right बच्छो what is the value of sin square theta plus cos square theta 1 1 this is minus 1 so these two can be cancelled out yes so what you are left with upon sin theta this is cancelled out what is the value of this term will be 2 so 2 choice is there yes C choice will be the right answer is it correct बच्छो is this correct or not yes yes sir if you want to note down please note down yes students done better note होगे है नही हूँ अभी no please कर लिए so you have class till 920 or 925 920 920 920 टीक्या बच्छो कर लिए फ़िए आप वोगया बच्छो नोट? हंजी, next question students, third part of third question, secant A plus tan A into 1 minus sin A is equal to, again we have to find the value, same concept we will apply, what we will do? Convert into sin and cos, first step same as it is, right? What is the next step? LCM, right? So most of the time the steps will be same, right ji? So A plus B, A minus B again, A square minus B square, what is the third step? What is the third step? Identity. Identity. Consier identity लगेगी बच्छो यहां पर? Which identity to apply? 1 minus sin square A equal to cos square A. Cos square A, over? Cos A, so this is cancel out, so right choice will be cos A, so option D. Is it clear? So look at three steps in your questions, are you not done yet? Yes. Approximately 80-90% question will be done. There will be exceptions, just example 12, that was an exception. उसका एक अपना method है, उसके अपने steps है, you have to follow that. और उसी same question के बिलकुल एक जैसा, आपके पास question है, 5th, 4th question, 5th part. Just have a look at this 4th question, 5th part. बिलकुल same question है, इसमें आपको क्या करना है, वहां पर आपने divide किया था किससे? किससे divide किया था बच्छो? Cos A से? यहां पर आपको divide करना है, sin A से. Right? बेटा, दो differences हैं इस question में. एक तो आपको divide करना है, sin A से, numerator और denominator को. और दूसरी चीज है, वहां पर हमने identity लगाई थी, secant square A minus 10 square A. यहां पर कौन से identity लगाएंगे जी? कौन बताएगा? मैं पूछ लेता हूं नाम लेके या नहीं अगर आप बताते तो. हां जी बच्छों, Ruby, 10 B. वेर इस Ruby? कौन से identity लगाएंगे यहां पर? फूर्थ कौन फिफ्थ पार्ट में? यूर्वाइस इस नोट अदुबल तुम में पेटा इट विल बी चोसीकेंट square A minus cot square A. बागी कॉस्ट्टिं एक्जाम्पल 12 यूर्पन कॉस्टिंट। नंबर 5 फूर्थ पार्ट और इस धी मिर्स थान पर था ना यूर्ट फिफ्ट्ष स्कूर्च यू 어떻? I cannot find this question question fifth part 4th question 5th part 4th question 5th part cos a minus sin a plus 1 upon cos a plus sin a minus 1 is equal to cosecant a plus cot a this is the same question right is this clear time is there or it's over so in the meantime i request you to please try ncrt after your doubts i'll take up the doubts tomorrow and then we will move to the assignment part okay thank you students